हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है वो है, देखिए मैं आपको यहाँ जो चैप्टर दिखाने वाला हूँ वो लेके आया हूँ। मैं आपको यहाँ जो चैप्टर है वो तीन भागों में डिवाइड करूँगा। तो physics का देखिए, हमारे यूट्यूब चैनल पर physics, इंटर की physics, chemistry, zoology, math है, ठीक है ना, हिंदी वगैरह सब कुछ आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। सारी क्लास आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, सारे विषय आपको बिल्कुल शॉर्ट में समझाए जाएंगे और साथ ही साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर लीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आज आपको जो पार्ट लेके आऊँ वो लेके आऊँ फर्स्ट चैप्टर है physics का, फर्स्ट चैप्टर है जिसे हम वैद्युत क्षेत्र कहते हैं। तो आपको आ सकता है कि कूलाम का जो नियम है और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है वो आपको पार्ट नंबर पहला है। तो यहाँ पार्ट नंबर पहले से देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन जो क्वेश्चन है बिल्कुल शॉर्ट में समझते हैं। पूरे चैप्टर को मैं तीन भागों में डिवाइड करूँगा, ठीक है ना। तीन भागों में मैं आपको पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री तीनों पार्ट जो हैं वो उसको चैप्टर को क्लोज करा दूंगा तीन चैप्टर तीन भागों में, ठीक है ना। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप केमिस्ट्री की सारी वीडियो, physics की सारी वीडियो, मैथ की सारी वीडियो देख सकते हैं, ठीक है ना, और अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। मैं आपको एक ही बार में समझाने की कोशिश करूंगा और शायद में मुझे लगता है कि आपको एक बार में शॉर्ट टेक्स्ट से समझ में आ जाएगा। तो आपने, और मैं आपको बता दूं, जो हमारा यूट्यूब चैनल Paper Hacker पर आपको सबसे पहले जो important question दिए जाते हैं 2021 के एग्ज़ाम के लिए, जो हम आपको important question देंगे या 2022 के लिए जो भी इंपॉर्टेंट देंगे, आप उन क्वेश्चनों को याद करके जाइए, बाकी कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। लेकिन यदि आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो नोट्स बना सकते हैं और यदि हम हमारी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप पीडीएफ भी हमसे प्रोवाइड करा सकते हैं, ठीक है ना। हम आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है ना। तो फटाफट पहले क्वेश्चन को देख लीजिए। पहला जो आपको हेडिंग डालेंगे तो वो पहली हेडिंग होगी आपका, जो पहला पॉइंट डालेंगे वो डालेंगे वैद्युत आवेश किसे कहते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है। जी हाँ, वैद्युत आवेश होता क्या है। जब हम पहला चैप्टर डालेंगे तो उसमें सबसे पहले हेडिंग डालेंगे वैद्युतीय जो आवेश है, इलेक्ट्रिक चार्ज है वो क्या है, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिक चार्ज की बात की जाए तो विद्युत आवेश पदार्थ में, देखिए विद्युत जो विद्युतीय आवेश होता है वो पदार्थ में आया हुआ वह गुण है, वह गुण है जिसके कारण जिसके कारण वह दूसरे पदार्थ को बल आरोपित कर सकता है। समझ में आया? मतलब कि जो विद्युतीय आवेश है वो पदार्थ है, उसमें आया हुआ एक ऐसा क्या है, गुण है, एक प्रॉपर्टीज है उसकी, जिसके कारण क्या है वो दूसरे पदार्थ को बल आरोपित कर सकता है, ठीक है ना। वो दूसरे पदार्थ को, दूसरे मेटल या दूसरे एलिमेंट को या कोई भी तत्व को वो क्या है, आर बल आरोपित कर सकता है, अपना फोर्स दे डाल सकता है, ठीक है ना। वह क्या कहता है, विद्युतीय आवेश कहलाता है, इलेक्ट्रिक चार्ज कहलाता है। समझ में आ गया? चलो ठीक है। अब जैसे कि एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल भी देखना बहुत ज़रूरी है, कैसे क्या हो सकता है जिसके द्वारा, देखिए जिसके द्वारा आवेश प्राप्त किया जा, देखिए किया जा सकता है, वह क्या होता है, घर्षण है। वह क्या है, जिसके द्वारा हम जो आवेश प्राप्त कर सकते हैं, जिसके द्वारा आवेश प्राप्त कर सकते हैं, उसे क्या कहते हैं, घर्षण है। क्या है, घर्षण। मतलब किसी पे हम फोर्स डालते हैं, घर्षण करते हैं, बल लगाते हैं, तो ये क्या है, एक आवेश का घर्षण क्या है, एक उदाहरण है, वैद्युतीय आवेश का एक उदाहरण है, एग्जाम्पल है। अब आ जाते हैं कि आवेश कितने प्रकार के होते हैं। जो वैद्युतीय आवेश होते हैं, वो वैद्युत आवेश होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज। इलेक्ट्रिक चार्ज की बात की जाए दोस्तों तो दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है पॉजिटिव और एक तो है नेगेटिव, जिसे हम धनात्मक और ऋणात्मक, मतलब कि प्लस माइनस कहते हैं कि वो बैटरी में प्लस माइनस चार्ज है, प्लस प्लस का निशान मतलब गर्म और लाल और लाल और काला कहते हैं, तार लगा दो, है ना, तो वही है ना ये प्लस माइनस, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्ज होते हैं। आवेश कितने होते हैं, दो प्रकार, पॉजिटिव और नेगेटिव, आवेश दो प्रकार के होते हैं। समझ में आ गया, चलो ठीक है। उसके बाद में हेडिंग डालेंगे कि विद्युतीय, जो विद्युतीयकरण की इलेक्ट्रॉनिक जो धाराएँ होती हैं वो क्या होती हैं, कौन कौन सी धाराएँ होती हैं वो देख लेते हैं। तो देखिए नाभिक के चारों इलेक्ट्रिक जो धाराएँ होती हैं, ठीक है ना, तो कौन कौन सी होती है, देखिए पहले होती है, यहाँ डालेंगे, ये देखिए पॉइंट डालेंगे, ये चीज़ ध्यान दे दीजिए, यहाँ डालेंगे नाभिक के चारों ओर धन आवेश होता है। नाभिक के क्या होता है, नाभिक मान लीजिए ये नाभिक है, ठीक है ना, ये नाभिक होता है, ठीक है ना, ये न्यूक्लियस है, इसके नाम नाभिक है। तो नाभिक के क्या होता है, नाभिक के चारों ओर क्या होता है, धन आवेश होता है। क्या होता है, धन आवेश होता है, ठीक है ना। धन आवेश का मतलब क्या होता है, प्लस पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है ना। तो धन आवेश समान संख्या में ऋण आवेश इलेक्ट्रॉन नाभिक के चोर नाभिक की ओर घूमते हैं। तो देखिए यहाँ कह रहा है कि नाभिक के चारों ओर धन धन आवेश होता है और प्लस जो आयन होता है, धन आवेश, धन आवेश होता है, धन आवेश की समान संख्या में ऋण आवेशित इलेक्ट्रॉन, देखिए जितने भी धन आवेश होंगे उतने ही क्या होंगे, ऋण आवेश होंगे। वो क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन के चारों ओर क्या होते हैं, घूमते हैं। इलेक्ट्रॉन के चारों ओर क्या करते हैं, घूमते हैं, ठीक है ना। और अतः परमाणु का, अतः परमाणु का कुल आवेश कितना होता है, शून्य होता है। परमाणु का आवेश कितना होता है, शून्य होता है। और घर्षण के कारण, घर्षण के कारण इलेक्ट्रॉन या तो एक परमाणु से अधिक हो सकता है या एक परमाणु से अधिक हो जाता है, ठीक है ना। जो, जो मतलब क्या होता है, या घर्षण के कारण क्या होता है, इलेक्ट्रॉन या तो एक परमाणु, ठीक है ना, में अधिक हो जाता है या किसी में कम हो जाता है, ठीक है ना। किसी में घर्षण कम हो जाएगा, किसी में क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसा हो जाता है किसके कारण, इलेक्ट्रॉन के आवेश के कारण। समझ में आ गया, समझ में आ गया, बहुत अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ, मुझे पता है आप समझ में आ रहा है। तो आप इन क्वेश्चन को उतार भी सकते हैं और सिंपली नोट भी करते रहिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को रोक लीजिए या फिर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ कह रहा है विद्युतीय प्रवेश, जो विद्युतीय प्रेरणा है वो क्या होता है, विद्युत प्रेरणा कहते किसे हैं, विद्युतीय प्रेरणा किसे कहा जाता है वो देख लेते हैं। तो जो कहा जाता है विद्युतीय प्रेरणा वह प्रक्रिया है, विद्युतीय प्रेरणा वह प्रक्रिया है जिस, जिसमें यदि एक आवेशित पदार्थ, देखिए ना, अनावेशित चालक के पास लगाया जाता है, ठीक है ना, लगाया जाता है तो अनावेशित में, देखिए अनावेशित में आवेशित कणों का ध्रुवीकरण हो जाता है। क्या होता है? अनावेशित कणों में आवेशित कणों का ध्रुवीकरण हो जाता है और विद्युतीय प्रण कहते हैं, जिसे क्या कहा जाता है? ध्रुवित हो जाता है। और क्या होता है? जिसी को हम क्या कहते हैं, और इसी घटना को हम क्या कहते हैं, जो ध्रुवीकरण हो जाता है, आवेशित कणों का जो ध्रुवीकरण हो जाता है, इसी घटना को हम विद्युतीय प्रण कहा जाता है। इसी घटना को क्या कहते हैं? विद्युतीय प्रण कहा जाता है। और मैंने विद्युतीय प्रण की बहुत शॉर्ट में भी परिभाषा डाल रखी है, वो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, सारी वीडियो देख लीजिए, जो चैप्टर बाई चैप्टर डाल रहा हूँ, ठीक है ना। और मैंने वैसे अलग अलग भी डाल रखे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ कह रहा है, फिर यहाँ पॉइंट डालेंगे कि विपरीत आवेश पदार्थों की ओर तथा समान आवेश जिससे दूर हो जाता है, ठीक है ना। तो विपरीत आवेश पदार्थों की ओर तथा जो समान आवेश होते हैं वो दूर हो जाते हैं, ठीक है ना। उसके बाद कह रहा है इसका कारण आका जो आकर्षण है तथा विका विकार्षण बल होता है। आकर्षण मतलब आने वाला और विकार्षण मतलब पीछे बाहर जाने वाला बल होता है, फोर्स होता है। तो जैसे कि हम बता दें, यहाँ देखिए, यहाँ जो बंधक आवेश दे रखे हैं, यहाँ आवेश दे रखे हैं बीच में, या स्वतः और प्रण है, ठीक है ना। तो ये जो क्या है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज है, आप देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ भी ये चित्र बनाएंगे और इसको उतार लीजिए। उसके बाद में आपको लिखेंगे आवेशित करने की प्रक्रिया क्या होती है। आवेशित करने की प्रक्रिया डालेंगे तो चालन द्वारा और प्रण द्वारा, ठीक है ना, चालन द्वारा प्रण द्वारा। और चालन द्वारा किस प्रकार से हो सकती है, तो नंबर एक डालेंगे चालन द्वारा। तो यहाँ हम डालेंगे इस प्रकार की इमेज बनाएंगे दोस्तों, इस प्रकार की हम इमेज बनाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ बनाएंगे, यह देखिए जो बीच वाला है ये संपर्क कहलाता है, और संपर्क मतलब कि बल बराबर होने वाला, मतलब कि बल इधर भी बराबर इधर भी बराबर, ठीक है ना, बराबर होने तक। अब दोनों क्या है, संपर्क जब तक रहेगा बराबर होने तक। उसके बाद में कह रहा है यहाँ देखिए प्रेत द्वारा क्या होता है, यहाँ जो बीच वाला है जो बंधक कोण है, ठीक है ना, ये स्वतः रहते हैं और ये क्या है, प्रण कहलाते हैं, ठीक है ना। समझ में आ गया, समझ में आ गया दोस्तों, उतार लीजिए इसे, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया, चलो ठीक है। उसके बाद में हमें नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ देखो तीसरा पॉइंट डालेंगे और तीसरा सेम टू सेम उतारते रहिए। मैं इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। पूरा जब चैप्टर हो जाएगा, पूरा चैप्टर मैं करा दूंगा, तो मैं इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। उसके बाद में देखो यहाँ तीन, तीसरा पॉइंट इस प्रकार से लिखेंगे, यहाँ नेगेटिव और यहाँ पॉजिटिव चार्ज लिखेंगे और यहाँ ईथर लिखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद में पोटेशियम चार्ज लगा देंगे कुछ, ठीक है ना, इस प्रकार से चौथा पोटेशियम चार्ज, बस पॉजिटिव चार्ज, ठीक है ना, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है ना, प्लस चार्ज लगा के बस इतना ही करना है, बाकी कुछ भी नहीं करना। उतारना उतार दीजिए, वरना ये चीज़ छोड़ दें, छोड़ सकते, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी आप जब नोट्स बना रहे हैं तो पूरा क्लियर बनाइए। उसके बाद में क्या है, यहाँ नेक्स्ट जो आपकी हेडिंग डालनी है वो डालनी है आवेश संलक्षण का सिद्धांत, ठीक है ना, ये बहुत ही अच्छा है। अभी यहाँ इतना डालने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ सीधे तो संरक्षण का सिद्धांत आपको डालना है, आवेश संरक्षण का सिद्धांत हेडिंग डालेंगे और हेडिंग डालने के बाद में लिखेंगे आवेश, ठीक है ना, यहाँ लिखेंगे आवेश कौन, आवेश, ठीक है ना, को ना तो देखिए आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। आवेश जानते हैं चार्ज को, जो चार्ज होता है पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज होता है, उसे ना तो हम उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही उसे हम नष्ट किया जा सकता है, ठीक है ना। इसे सिर्फ एक वस्तु से दूसरे वस्तु में स्थानांतरित किया जा सकता है। एक वस्तु से दूसरे वस्तु में क्या कर सकते हैं हम, भेज सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है ना, किया जा सकता है। और वैद्युत आवेश संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। तो ठीक है ना, संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है, वैद्युत आवेश संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, इतना लिखने के बाद में हम डालेंगे युग्म उत्पादन और युग्म विनाश, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ हमने क्या किया है, यहाँ थोड़ा सा टॉपिक समझना है आपको। यहाँ फोटोन हो जाएंगे, ये भी फोटोन हो जाएंगे और ये इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। इनके चार्ज लगा दीजिए और जैसा है आप वैसे ही अपने नोट्स में उतार लीजिए, ठीक है ना। देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सेम टू सेम इस प्रकार से ही आपको उतार लेना है, ठीक है ना। अब चलते हैं नीचे और यहाँ देख लेते हैं, ये देख लीजिए क्या है, ये हमारा जो ई है वो क्या है, एक पॉजिटिव आपका पोजीशन पे है, ई प्लस पोजीशन पे है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ हम हेडिंग जो डालेंगे वो डालेंगे एंटी कण किसे कहते हैं, ठीक है ना। तो एंटी कण हम डालेंगे, ठीक है ना। एंटी कण डालने के बाद में हम लिखेंगे ऐसे कण, ऐसे दो कण, ठीक है ना, ऐसे लिखेंगे ऐसे दो कण जिनका द्रव्यमान परस्पर समान हो, ठीक है ना, ऐसे दो कण जिनका द्रव्यमान परस्पर समान हो, आवेश भी समान हो, परंतु आवेश का चिन्ह अलग अलग हो, ठीक है ना। तो ऐसे कण को एंटी एंटी पार्टिकल कहा जाता है या फिर एंटी कण कहा जाता है, ठीक है ना। समझ में आ गया? दोबारा मैं आपको बताता हूं, ऐसे दो कण जिनका द्रव्यमान परस्पर समान हो, आवेश भी समान हो, परंतु आवेश का चिन्ह अलग अलग हो, ऐसे कण को एंटी पार्टिकल कहा जाता है या फिर एंटी कण कहा जाता है। समझ में आ गया? तो इसको भी उतार लीजिए। या फिर हम इसकी दूसरी परिभाषा के तौर पर बात की जाए तो जैसे कि ऐसे दो कण जिनका आवेश, जिनका आवेश, ठीक है ना, एवं द्रव्यमान में परि, ठीक है ना, देखिए ऐसे दो कण, ऐसे दो कण जिनका आवेश एवं द्रव्यमान में परिमाण समान हो परंतु चिन्ह, परंतु क्या होते हैं, चिन्ह विपरीत हो, ऐसे कण को आवेश का एंटी कण कहा जाता है, फिर एंटी पार्टिकल कहा जाता है, ठीक है ना। समझ में आ गया? इन दोनों परिभाषाओं को आप नोट करिए। साथ ही साथ एक नोट्स की ओर चलते हैं, कुछ क्वेश्चन टाइप का है। तो ये क्वेश्चन है कि आवेश का सबसे बड़ा मात्रक फैराडे होता है। बिल्कुल हाँ, आवेश का जो सबसे बड़ा जो मात्रक होता है, ठीक है ना, जो वैल्यू होती है उसका क्या होती है, वो क्या होता है, वो होता है फैराडे, ठीक है ना। फैराडे के नियम भी होते हैं लेकिन फैराडे होते हैं। तो यहाँ फैराडे की बात की जाए तो एक फैरा, एक एफ बराबर एक फैराडे बराबर कितना होता है, तो नाइन हंड्रेड, देखिए यहाँ कह रहा है छियानवे, नाइन हंड्रेड, देखिए यहाँ हमारे लगाना है जो छियानवे छियानवे हज़ार पाँच सौ होता है तो नाइन, ठीक है ना, तो ninety six thousand fifty Celsius में होता है। और यदि हम इसे सेल्सियस के डिवाइड करें, मतलब कि इसे चार्ज में डिवाइड करें तो हम nine point six five into दस की घात फोर सेल्सियस होता है फ़ारेनहाइट में, ठीक है ना। तो इसके बाद में एक कूलाम सेल्स, एक कूल, एक कूलाम है, यदि मैं इसकी बात करूं कि एक कूलाम को सेल्सियस में डिवाइड किया जाए, ठीक है ना, एक कूलाम है उसके मान को सेल्सियस में डिवाइड किया जाए, चेंज किया जाए, तो जो होता है ना सेल्सियस में मान, तो वो जैसे कि इलेक्ट्रॉन भी दे रखा है, ठीक है ना, उपस्थित हो, तो एक जैसे एक कूलाम, ठीक है ना, सेल्सियस में आवेश में six point two five into दस की घात अठारह इलेक्ट्रॉन आयन उपस्थित होते हैं, तो उसे हम किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। तो इलेक्ट्रॉन बराबर जानते हैं आप, एक इलेक्ट्रॉन बराबर कितने होते हैं, वन इलेक्ट्रॉन बराबर कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स दस की घात माइनस उन्नीस होता है, पता है आपको, माइनस चार्ज में होता है, नेगेटिव चार्ज में। उसके बाद में एक इलेक्ट्रॉन बराबर एक बटे, मतलब कि हम यहाँ पॉइंट को हटाएंगे, देखो यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ हमने क्या किया, यहाँ सेल्सियस, अब क्या है देखिए यहाँ इलेक्ट्रॉन माइनस चार्ज है, अब हम जब माइनस चार्ज को हटाएंगे यहाँ से, तो हमने प्लस चार्ज किया, यहाँ पॉजिटिव चार्ज किया, तो यहाँ हम बट्टे में लगा देंगे, बिल्कुल बट्टे में आ जाएगा ना। जब माइनस को नीचे कर, माइनस को जब हटाते हैं, जब ऊपर चार्ज माइनस होता है तो हम ऊपर क्या कर देते हैं, ऊपर एक बट्टे उतने लिख देते हैं, तो माइनस चार्ज हट जाता है। तो इसी प्रकार से हमने किया क्या, जो उन्नीस है, ठीक है ना, अब देखो क्या किया हमने, यहाँ देखो ध्यान से देखना है आपको, जो दस है, ठीक है ना, अब दोस्तों क्या किया हमने, देखो जो उन्नीस है जो हमारे लिखे हुए हैं, दस की घात माइनस उन्नीस लिखे हुए हैं, उनको हमने क्या किया, एक को क्या, जब हम देखो जब यहाँ नीचे है, ठीक है ना, बॉटे में है, यदि हम ऊपर लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाएंगे, प्लस में हो जाएंगे, ठीक है ना, प्लस में हो जाएंगे। और हमने क्या किया, हमने उन्नीस को दो भागों में तोड़ दिया, एक तो दस इंटू दस की घात माइनस अठारह, वो प्लस अठारह कर दे तो घात एक है, इन दोनों गुणा में क्या होता है तो जुड़ जाते हैं। बात वही है, हम दस की घात माइनस उन्नीस को दस इंटू दस की घात अठारह भी लिख सकते हैं। तो हमने ये इस प्रकार से फैक्टर में लिख दिया और फिर इसके बाद में इसे डिवाइड करेंगे, काटेंगे, तो सिंपली जो हमारा जो मान निकल के आना था वो ये चीज़ निकल के आ जाएगी एक आयन में, ठीक है ना। तो ये चीज़ हमें ज्ञात करनी थी, वो हमारे ज्ञात करके दिखा दी। तो एक इलेक्ट्रॉन का मान भी इतना होता है, ठीक है ना। तो एक इलेक्ट्रॉन जो एक कूलाम है आवेश में यदि सेल्सियस में ज्ञात किया जाए तो सिक्स पॉइंट वन इतना, ये सिद्ध करने के लिए बोला था और हमने सिद्ध करके आपको दिखा दिया, ठीक है ना। चलो ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब आ जाता है भाई कूलाम का नियम, बहुत ही ज़्यादा मस्त है और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में बनता है। कूलाम का नियम क्या होता है, कूलाम का नियम क्या होता है, जी हाँ, तो कूलाम का नियम याद कैसे करेंगे मैं आपको बता दूं, शॉर्ट में समझने वाले हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करिए और पहली बार चैनल पे आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ये पार्ट वन है, पार्ट टू का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पार्ट थ्री का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है ना, वो भी पढ़ते ही। अब देखिए यहाँ कह रहा है कूलाम का नियम, देखिए कूलाम के नियम के अनुसार क्या है, किन्हीं दो स्थिर आवेशों के मध्य लगने वाला जो आकर्षण अथवा प्रतिआकर्षण जो बल होता है, ठीक है ना, जो आकर्षण मतलब कि हम आकर्षण बल लगाते हैं और प्रतिआकर्षण जो बल होते हैं वो दोनों आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमाती तथा उनके मध्य दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमाती होता है, ये कूलाम का नियम कहलाता है। तो सिंपली आप समझ गए, मुझे लगता है समझ में आ गया। देखिए कैसे कूलाम ने क्या किया था, कूलाम नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा भाई कूलाम का नियम, कूलाम के अनुसार क्या था, उन्होंने कहा कि किन्हीं दो स्थिर आवेशों के मध्य, मान लीजिए एक आवेश Q1 है और एक Q2 है, इन दोनों के मध्य में, इनके दोनों के मध्य में एक बीच में, ठीक है ना, आकर्षण का बल कर लगेगा, कोई दो बल, बल तो लगेगा, या तो वो आकर्षण बल लग सकता है या फिर अथवा वो प्रतिआकर्षण बल लग सकता है, ठीक है ना। इन दोनों बलों के आकर्षण, या तो प्रतिआकर्षण या आकर्षण बल होगा, देखिए ना, दोनों आ, जो दो दोनों आवेश हैं Q1 और Q2 है, उनके गुणनफल मतलब Q1 और Q2 के गुणनफल, ठीक है ना, Q1 और Q2 के गुणनफल, और क्या है उनके बीच की दूरी मान लीजिए हमने R मानी, उन दोनों के बीच की दूरी कितनी थी R मानी, उन दोनों के बीच की दूरी के क्या होता है व्युत्क्रम, उनके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब कि उल्टा होता है। तो F बराबर देखिए F proportional Q1 Q2 मतलब गुणनफल गुण, गुणनफल के समानुपाती होता है, और उनके F proportional एक बटे आर स्क्वायर मतलब कि बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इन दोनों समीकरण को हमने क्या किया, मिला लिया, दोनों समीकरण को हमने मिला लिया, तो क्या किया, F बराबर क्या हो जाएगा Q1 one into Q two बटे आर स्क्वायर बटे स्क्वायर आर स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद हमने क्या किया भाई, हमने प्रोपोर्शनल जब हटाएँगे तो प्रोपोर्शनल हटाने के लिए क्या लगाते हैं, एक बटे फोर पाई आर स्क्वायर, एक बटे फोर, फोर म्यू जीरो होता है, ठीक है ना, एक बटे फोर, देखिए फोर पाई म्यू जीरो, ठीक है ना, तो एफ बराबर एक बटे फोर पाई म्यू जीरो लग जाएगा, और ये जो सेम है वो यहीं उतर जाएगा। तो ये क्या था, ये कूलाम का नियम था। उसके बाद में देखो मैं एक यहाँ पॉइंट बता देता हूँ, जहाँ एक बटे फोर पाई म्यू जीरो क्या है, एक समान, एक समानुपाती नियतांक है, और जिसका मान की बात की जाए एक बटे फोर पाई म्यू जीरो का जो मान होता है वो नौ इंटू दस की घात माइनस नौ होता है एम एन स्क्वायर, ठीक है ना, और सी स्क्वायर में, ठीक है ना, समझ में आ गया, बस इसको समझ लेना। अब यहाँ नोट पॉइंट्स उतारने की एक बात है जो अंकित क्वेश्चन आपका बनता है, जैसे कि म्यू जीरो एक न्वित के विद्युत, देखिए जो जो नियतांक है, ठीक है, निर्वात की विद्युतशीलता कहते हैं। तो म्यू जीरो को क्या कहते हैं, एक विद्युतशीलता कहा जाता है, निर्वात की विद्युतशीलता कहते हैं म्यू जीरो को। और इसका जो अंकित मान की बात की जाए, जो मान किस प्रकार से निकल कर आता है, 9.4 जो निकल के आया था हमारा, देखो ये चीज़ जो मान, जो मान है जो हमारा निकल के आया था म्यू, देखो यहाँ तो हमारा तो ये पूरे का मान था एक बटे फोर पाई म्यू जीरो का मान था, लेकिन हम म्यू जीरो का मान जो विद्युतशीलता कहा जाता है म्यू जीरो को, उसका मान किस प्रकार से निकल के आता है, तो वो निकाल के लेके हमने यहाँ देखिए, तो we now that हम जानते हैं कि वन बरा एक, एक बटे फोर पाई म्यू जीरो बराबर इतना मान होता है जो हमने पहले दिखा रखा है, नाइन इंटू दस की घात माइनस नौ।
ठीक है ना, प्लस नौ। और उसमें हमने क्या किया फिर म्यू जीरो, हमने क्या किया फोर पाई, देखिए फोर पाई को हमने इधर लेके आए, देखिए गुणा में है, यहाँ बट्टे में है, इधर गुणा में पहुंच जाएगा, तो हमने गुणा में लेके गए, ठीक है ना। अब हमने सेम टू सेम वही उतारते, अब देखिए यहाँ से ये चीज़ वहाँ उतार दी हमने, यहाँ लेके गए, ठीक है ना। अब हमने म्यू जीरो का, अब देखो ये चीज़ बट्टे में है तो हमने उल्टा कर दिया, ये चीज़ देखिए एक बट्टे म्यू जीरो है तो हमने इसके ऊपर एक लिख दिया, तो same to same mu zero बराबर आ जाएगा, तो वही आ गया। उसके बाद हमने क्या किया भाई, हमने क्या किया फिर जो नौ थे और चार थे, ठीक है ना। अब देखिए हमने नौ चार और पाई का मान लगा दिया, तीन पॉइंट वन फोर लगा दिया, ठीक है ना। हमने पाई का मान लगाने के बाद उनके हमने सबने मल्टीप्लाई की, गुणा की, और फिर उसके बाद में मल्टीप्लाई करने के बाद में जो मान निकल के आया सिंपली दोस्तों, जो पॉइंट हटाया, फिर हमने दो जीरो बढ़ा लिए, ठीक है ना, ऊपर। उसके बाद में हमने जो मान निकल के आएगा वो zero point zero zero eight five into दस की घात नौ आया। और फिर हमने फिर यहाँ जो पॉइंट है दो जीरो और ऐड कर लिए, ठीक है ना। देखिए एक दो तीन, तीन पॉइंट मतलब कि तीन पॉइंट इधर लेके गए तो हमने तीन यहाँ ऐड कर लेंगे, तो यहाँ मैंने ऐड कर लिए, माइनस करिए तो कितना हो जाएंगे नौ तीन कितना हो जाएंगे बारह, तो यहाँ म्यू जीरो का मान कितना आ जाएगा एट पॉइंट एट फाइव गुणा दस की घात माइनस बारह C square mine into N और मीटर स्क्वायर में आ जाएगा। और यहाँ म्यू जीरो के यदि बीमा की बात करें तो हम जानते हैं वाई now date हम जानते हैं वी now date हम जानते हैं कि एफ बराबर एक बटे four pi mu zero Q one Q two जो हमारा जो हमारा क्यू जो हमारा कूलाम का नियम निकल के आया था उसको हमने क्या किया वहीं डिवाइड किया। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ जो एफ है वो यहाँ हो जाएगा, इनसे गुणा हो जाएगी और ये चीज निकल के आ जाएगा एक बटे mu zero four pi four pi mu zero निकल के आ जाएगा, ठीक है ना, इसमें बराबर इतने आ जाएगा। देख लीजिए बिल्कुल सेम टू सेम आ गया। और निकलने के बाद में हमने क्या किया, हमने देखो जो कूलाम जो उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ चीज़ सेम टू सेम वही रहने दी, उल्टा कर दिया, विपरीत कर दिया और म्यू जीरो बराबर हमारा जो निकल के आएगा और म्यू जीरो बराबर ये चीज़ और क्यू बराबर, क्यू बराबर जानते हैं हम I T होता है, क्यू बराबर क्या होता है I T होता है। सिंपली उतार लीजिए, क्यू बराबर I T, हमने क्यू का मान लगा दिया, क्यू स्क्वायर हो गया फोर I T वगैरह। अब क्यू का आवेश का मान होता है ए टी स्क्वायर होता है, बीमा सूत्र, और उसके बाद में इसका सूत्र लगा दिया। सबका सूत्र लगाने के बाद में जो म्यू जीरो निकल के आएगा वो हमारे जो बीमीय सूत्र निकल के आएगा वो M minus one L minus three T की फोर और ए की टू, बस ये चीज़ निकल के आना था और ये चीज़ आ चुका है। अब आप मुझे बताइए वीडियो कैसी लग रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबा देना और एनी कोई प्रॉब्लम है तो इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अब कूलाम की परिभाषा भी हम अब एक कूलाम बराबर कितना होता है वो देख लेते हैं, उसके बाद में पार्ट टू में हम देखेंगे क्योंकि ये थोड़ी वीडियो लॉन्ग होने वाली है बहुत ही ज़्यादा। तो यहाँ बात करने वाला है कूलाम का नियम क्या होता है। तो कूलाम का नियम हम जानते हैं, पहले भी हम बता चुके हैं, एफ बराबर एक बटे four pi Q Q one बटे क्यू आर टू होता है। और यहाँ हमने के जो एक बटे four pi Q mu zero था उसका मान हमने के लगा दिया क्योंकि वो नियतांक है, हमने मान लिया। उसके बाद में सिंपली जो क्यू बराबर देखिए क्यू क्यू वन और क्यू टू बराबर वन सेल्सियस मान लिया और हमने यहाँ सिंपली मान लगा दिया। जी हाँ, मान लगाने के बाद में हमने क्या किया, अब जानते हैं एफ या के का मान जो होता है, जो हमने मान निकाल के दिखाया था हमने कि एक बटे फोर पाई म्यू जीरो का जो मान होता है नौ इंटू नौ दस की घात माइनस नौ होता है, हमने आपको पहले बताया था, वही मान यहाँ इंटर कर दिया। और उसके बाद में यहाँ देख लीजिए, कह रहा है एक कूलाम वह आवेश है जो निर्वात में एक मीटर की दूरी पर रखे गए किसी परिमाण की संख्या को आवेशित में आवेश को नौ इंटू दस की घात नौ बल द्वारा प्रतिआकर्षित करे। तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वैद्युत क्षेत्र की परिभाषा क्या होती है, और मैं आपको सिंपली शॉर्ट ट्रिक से बताने वाला हूँ, ठीक है ना दोस्तों। और कोई प्रॉब्लम है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सेकंड पार्ट में इसके बताने वाला हूँ। सेकंड पार्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप ज़रूर देख लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में बहुत बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।